हेलो फ्रेंट्स आज हम 2017 तचेस ये कोरियन मिस्ट्री धिलर मुई एक्स्प्रेंट करने वाले है इस मुवी में एक बुड़े लाइनलोड के बिल्डिंग से एक लड़की गायब हो जाती है इसी शहर में एक सिरियल किलर भी है तो इस लड़की को बचाने के लिए ओल्ड डिटेक्टिव के साथ मिलकर ये सिरियल किलर की हंड पर जाते है बहुत इंटरस्टिंग है मुवी है तो चले इसका इस्प्रेंशन स्टार्ट करते है मुवी स्टार्ट होती और हम दीखता है कि सिरियल किलर एक बुड़े आत्मी को मार देता है यहाँ पर वो इस तरह से सब चीज़े रखता है कि लोगों को लग है कि इसकी नैचरल डेत हुई है इसके बाद हम अमरे मेन क्यरेक्टर दियुक को देखते है यह एक बुड़ा लैंडलॉड है यहाँ केला ही रहता है इसे डाइविड इस भी है किसी से भी अच्छी बात हो कर ले इसे हो ही नहीं सकता इसके आसपास के लोग कोई भी इसके खिलाफ नहीं चाते पूरी सिटी में इसके बहुत सारी प्रॉपर्टीज है जिसको रेंट करता है इसके बाद हम देखते है कि डेवट अपने एक टेनन की पास आया है ये भी एक बुड़ाई आदमी होता है जिसका नाम होता है चाओ चाओ ने 2-3 महिनों से रेंट पे नहीं किया होता है तो देवट उसे अब मांग रहा होता है चाओ कहता है कि मैं काम नहीं कर पा रहा हूँ वो ज़रा बिमार है इसलिए ओ दे नहीं पा रहा देवक कहता है कि कुछ भी करो पर मुझे रेंट मिल जाना चाहिए तुम तुम्हारे सन से क्यों नहीं मांग दे वो तो अमेरिका में है तुम उसे पैसे मांग सकते हो यह हम देखते है कि चाओ के साथ उसके कुछ कोवरकर्स है यह बिमार है तो इसे मिलने के लिए वो आई है देवक बहुत स्टिकली बात कर रहा था तो यह कहती है कि तुम ऐसे क्यों कर रहे हो यह रेंटी तो बागी है न वो तुमें दे देगा देवक कहता है कि तुमें इतनी सिंपती आ रही है तो तुम क्यों नहीं देती है इसके बाद देवक वहाँ से चला जाता है वो आगे सिटी में आता है तो ब्रीज के पास पुलिस को डेट बॉड़ी मिली हुई होती है वहाँ बहुत सारे लोग होते है और देवक ही देखने के लिए जाता है यहाँ पर उसे एक लड़गी दिखती है यह भी उसकी बिल्लिंग में रहती है यह उससे भी रेंड मांगता है यह हमारे मेन कैरेक्टर है और इसका नाम होता है सू चू कभी भी रेंड टाइम पर नहीं देती इसी वज़े से देवक उससे अब मांग रहाता है देवक को उसका नाम ही पता नहीं होता वो हमेशा उसे अपार्टमेंट 205 ही बुलाता है इसके बाद सू कहती है कि वो जल्दी से पे कर देगी और वहाँ से चली जाती है इसके बाद हम देखते है कि सीटी में और एक बुड़े आदमी की डेथ हो चुकी है नेकसिन में देवक सीटी में एक शॉप पर आता है ये भी शॉप वो ही ओन करता है और इसने मीन को रेंड पर दिया है देवक में को पसन करता है तो उससे बहुत ही अच्छे से बात करता है में उसे वेलकम करती है और उसे सैंडविच भी ओफर करती है ये बुड़ा है तो ये सैंडविच खाने से उसे तकलिफ होती है पर फिर भी ये सैंडविच भो ले लेता है यहाँ पर हम देखते हैं कि एक बुड़ा अदमी आता है उसके साथ उसकी वाइफ होती है जो विलचेर में है यह देखकर मीन देवक से कहती है कि कितनी फॉर्चुनेट है इसका पती इसका कितने सालों से खायाल रख रहा है इनकी जोड़ी बहुत ही रूमैंटिक है देवक केता है कि उसकी लाइफ कितनी खराब है उसे उसका ध्यान रखना पड़ता है देवक कितना भी कन्ट्रोल करले पर वो जिस तरीके से है उसी तरीके से बात है तो कन्टोल नहीं कर पाता जो body city में मिली थी ये देवक की ही एक building से मिली है पुलिस से जब देवक बात करता है तो उन्हें लगता है कि ये natural day थे रात में देवक जब घर पर आता है तो फिर से चाव से मिलने के लिए आता है वो देखता है तो चाव बहुत सारा खाना उसने लाया हुआ होता है कि हमेशा से मिलने के लिए कुछ भी कर सकता था अब उसे लग रहा है कि जो old man मर रहे है ये सब serial killer का काम है 30 साल पहले इसी तरीकी का case उन्होंने handle किया था और ये pattern में आप हो रहा है पहले तीन old man मरेंगे और इसके बाद लड़किया मरने वाली है चाओ कहता है कि हम सब बुड़े लोग चर जाते है वहाँ पर दो-तीन दिनों से मुझे एक homeless बुड़ा आत्मी दिखनी रहा serial killer हमेशा उनी लोग को target करता है जिनके आगे पीछे कोई नहीं है इसे लग रहा है कि अब वो मर गया होगा दियोक उस पर जादा भेलिवनी करता और वहाँ से चला जाता है इसी बिल्ली में सू भी रहती है सू अपनी फ्रेंड के साथ बात करी होती है उसके पास इस मंद के रेंड के लिए भी पैसे नहीं है उस सारे पैसे अपनी मदर को भेज देती है उसकी रूमेट उसे कह रही होती है कि तुम ऐसा मत किया करो तुम सारे पैसे अगर तुम्हारी मदर को दे दोगी तो तुम्हें क्या रहेगा ये सब दियोक भार से जाते जाते सुनता है रात में हम देखते है कि चाओ का मर्डर हो जाता है सुबा फिर से देवक को सू दिखती है उसे कहता है तुम हमेशा तुमारी रूममेट के साथ ही रहती हो अब मैं रेंट बढ़ाने वाला हूँ यह मना करे होती है और वहाँ से चली जाती है थोड़ी देर में फिर से चाओ को देखनी के लिए जाता है इसी वज़े से चाओ ने सुसाइड कर ली होगी यह बाते सब लोग सुन रहे होते है चाओ को ही सब लोग अब ब्रेम करने लग जाते है देवक हमेशा जिस में इसमें खाना खाता है वहाँ जब वो आ जाता है तब उसे खाना देने से मना कर देते है सब देवक पर बहुत ही गुसा है वो मीन के रेस्टारंट में भी आता है पर आज ये रेस्टारंट बन होता है सुख अपने बॉस के बास जाती है और उससे कुछ एडवांस मांगती है उसने सब पैसे अपनी मदर को भीज दिये है उसका बास उसे मना कर देता है इसके बाद वो देवक के पास आती है देवक को कहती है कि अब वो रेंट पे नहीं कर पाएगी वो घर खाली कर देने वाली है देवक से डिपोजिट लेकर वो चली जाएगी देवक को लगता है कि चाउने सुजाइट कर ली है तो ये भी उसे ही दोज दे रही है ये उसे पूछ लेता है सुकेती है ये मुझे पता है कि तुम्हारी वज़े से ऐसा नहीं हुआ है हम सब को पता है कि तुम रव बोलते हो पर तुम दिल के साफ हो कोई रेड ने देवाया इसी वज़े से किसी को भी तुमने घर से बाहर आज तक नहीं निकाला है इसका घर छोड़ने का रीजन अलग है यह वो देवक को समझाती है यह देवक पर बिलीव करती है देवक चाओने ऐसा क्यों कियो होगा यह देखने के लिए चाओ के घर में आ जाता है वहाँ पर सब चीजें वो देख रहा होता है तभी और एक आदमी वहाँ आ जाता है यह उसे मारने लग जाता है यह दै कि तुम यहाँ क्या कर रहे हो इसे पता ही नहीं है कि चाओ मर चुका है देख उसे सब कुछ समझाता है यह जो आदमी है यह हमारा और एक में क्यारेक्टर है इसका नाम होता है पार्क चाओ बात कर रहा था कि उसे मिलने के लिए उसका फ्रेंड आने वाला है यह वही उसका फ्रेंड है पार्क भी डिरिक्टिव ही था पाग को जब मालूम होता है कि चाओ ने सुसाइट कर ली है तो वो बिलिव नहीं कर पाता वो देवक से कहता है किसा हो ही नहीं सकता चाओ से मिलने के लिए बहुत सालों बात उसका बेटा आने वाला था वो अब सुसाइट क्यों करेगा इसे पक्का मालूम है कि चाओ का मर्डर हुआ है रात में सू घर पर आती है तो उसके रूमेट का मर्डर हो चुका होता है यह बहुत इडर जाती है और पुलिस को कॉल लगा रहे होती है पर तभी हमें दिखता है कि उसके पीछे सिरियल किलर है ये बाहर जाने के लिए बहुत ही स्टागल करती है पर ये किलर उसे भेहोश कर देता है देवक का रूम सूख के रूम के नीचे ही है उसे कुछ आवाजे सुनाए देती है तो वो देखने के लिए जा रहा होता है सुद दरवाजा खोलने रहे तो अपनी चावी से ओख खोलना जाता है तब वहाँ आसपास के लोग उसे रोख लेते है वो कहते हैं कि तुम्हारी वज़े से चाव मरा है और रेन के लिए अब रात में भी तुम लोग को परेशान कर रहे हो यह वहाँ से उसे निकल जाने के लिए कहते है देवक भी चला जाता है निक्स दिन देवक जब मिन से मिलने के लिए जाता है तो वहाँ डिरिक्ट्ट्व पार्क होता है देवक उससे बात ने करने होती पर पार्क उसके टेवल पर आकर बेट जाता है वो कहता है कि जिस तरह से 30 साल पहले मर्डर हो रहे थे उसी तरीके के मर्डर ये हो रहे है अब इस पैटन में एक लड़की मरने वाली है जिसके लॉंग हेर सुंगे देवक को सू की याद आती है और वहाँ से चला जाता है जब वो फेसे सु के रूम में चेक करने के लिए जा रहा होता है तो वह एक लड़का होता है जो जबर्दस्थी अंदर गुसरा होता है देवक जब इसे स्पॉट कर लेता है तो वहाँ से भागने लग जाता है देवक भी अपने स्कुटी पर उसका पीचा करता है इसके पीचे-पीचे आगया जाता है तो एक दंडे से देवक को बेहुश कर देता है ये एक गली गुन्डा है तो उसकी गैंग वो लेकर आता है देवक से सब पैसे वाइक रहा हो चीन देते डिटेक्टू पार्क भी बुड़ा ही है और फिर भी इन से भीट जाता है सब को बहुत मारता है तब इस लड़के से पुछता है तुम भाग कर क्या रहे थे ये लड़का कहता है ये सूकी फ्रेंड मेरी गल्फ्रेंड है वो एक दो दूनों से मेरे फोन नहीं उठा रही ये इसके लिए वरीड था इसलिए घर में घुछ रहा था अब देवक और पार्क ये दोनों सूक के घर में घुछ जाते है पार्क जब अपार्मेंट देखता है तो सूक की फ्रेंड की बाड़ी फ्रेज में होती है देवक को ये देखकर बहुत ही सदमा लगता है इसे लगता है कि ये सू ही होगी पार्क उसे कहता है कि सू की वहाँ बाड़ी नहीं है इसका मतलब है सू अभी भी जिन्दा है देवग फिर पुलिस को कॉल लगा रहा होता है पर पार्क उसे रोक लेता है पार्क उसे कहता है कि सू अभी भी जिन्दा है पर अगर हमने पुलिस को इन्वॉल किया तो Serial Killer जल्दी ही उसे मार देगा पार्क कहता है कि हम दोनों को मिलकर अब उसे ढूणना चाहिए देवक बहुत सालों से इस शेहर में रह रहा है तो उसे इस शेहर के बारे में सब कुछ पता है और पार्क डिरिक्टिव था तो इस दोनों मिलकर सिरियल किलर को ढूण सकते है चाओ ने इस सिरियल किलर की जो भी सब इन्वेस्टिकेशन की थी वो उसने एक नोट में रखी थी ये डोर्बुक पार्क देखता है वापस सब सस्पेक के नाम होते है राद में पार्क और देवक जब दिनर करते है तो देवक कहता है कि अगर मैंने उसे देखा होता तो मैं अभी उसे मार डालता पाक अब अपनी पिछली स्टोरी सुनाता है जब 30 साल पहले इस केस को इन्वेस्टिकेशन कर रहा था तब उसने सिरियल किलर को देखा था वो कहता है कि गाड़ी में जाओ और उसका बॉस था बॉस जब इस किलर का पीछा करने लग गया तो किलर ने बॉस को इमार डाला पाक जब थोड़ी देर के लिए भार गया था पाक जब आया तो उसने किलर को भागते वे देखा था सिर्फ किलर की आखे उसने देखी है पाक कहता है कि मैं सिर्फ उसकी आखों से उसे पहचान लोगा जाओ कि डायरी के सब सस्पेक्ट को इन्वेस्टेशन करने के लिए देवक और पार्क अब घुमते है दोनों जब मिन के रेस्टोरन में होते है तब पाक देवक से कहता है कि मीन को भी इस सिर्यल किलर ने पकड़ा था वो उसे मारने वाला था पर मीन वहाँ से भाग गई थी पाक कहता है कि इस बारे में बात करना उसके लिए हार्ड हो सकता है फिर भी पाक उससे बात करना चाता है पर देवक उसे वहाँ से उठा कर बाहर लेकर आता है यह जब बहार आते हैं तब डॉक्टर्स का कैम चल रहा होता है यहाँ पर एक बुड़ा डॉक्टर अपनी वाइब जो फिल्चेर में है उसे लेकर यहाँ वॉलेंडियर करता है जब पार्क इसे देखता है तो यह कहता है कि बहुत सस्पीशेस है सीरेल किलर हमेशा इसे तरीके से वॉलेंटियर करते है इसे दूर से ही देखता है पर इसे लगता है कि यही सीरेल किलर हो सकता है इसके आखे चेक करते हैं और कहता है कि मुनी आखों में आख डाल कर देखो तभी इस डॉक्टर की वाइब टॉयलेट कर देती है इसके आप कपड़े वेगरा डॉक्टर को ही चेंज करने पड़ेंगे तो उसकी वाइफ को लेकर वहाँ से चला जाता है सू अभी भी जिन्दा है और किड्नापर ने उसे एक बेस्मेंट में बान कर रखा है सू को उसने कुछ आईवीज भी लगाई है कुछ टीटमेंट सूपर चल रही है पाक का शाख 100% इसी डॉक्टर पर है यह देव को कहता है कि मैं डॉक्टर को फॉलो करूँगा और तुम उसके घर में कुछ जाना देव क लॉक्ट समीथ ही होता है तो उसे घर में जाने में कोई प्रॉलम नहीं आती घर में जाकर डॉक्टर की वाइफ को देखता है चिलनाने की कोशिश करती है पर यह पूरी पैरलाइस्ट होती है यह कुछ भी बोल नहीं सकती है घर जानते हुए बैग्यार्ड में एक शेड देखता है शेड को खोलने की कोशिश करता है पर इसमें advanced lock होता है पाक डॉक्टर का पीछा कर रहा है पर डॉक्टर अब घर जाने के लिए ready हो जाता है पाक देव को call लगाता है पर ये call नहीं लगता पाक डॉक्टर का पीछा कर ही रहा होता है पर पहले उसने जो इस लड़की को मारा था उस लड़के ने पूरी अब उसकी ग्याइंग लाई है वो पार को मारने वाला है पाक सब लड़कों से लड़ता है पर लास्ट में ये लड़का पाक के पेट में चाको गुसा देता है देव क डॉक्टर के घर पर डोर खोलने कोशिश कर रहा है पर ये कर नहीं पा रहा हुता, तब ये डॉक्टर वहाँ जाता है, ये उसे पुछता है कि तुम हो कौन, डॉक्टर केता है कि मैं सो को ढून रहा हूँ, डॉक्टर उसे निकल जाने के लिखेता है, डॉक्टर को शक जाता है कि ये पुलिस को क्यों नहीं बुला रहा, उसे ये भी पुछता है कि इस शेड में क्या है डॉक्टर और दियोग दोना लड़ाई करने लग जाते है तब वहाँ पार्क भी आ जाता है ये इंजोर्ड है पर इसने अब गन लाई हुई है ये डॉक्टर को एक जगा बेटने की लिखेता है दियोग जब अंदर जाता है तो व डॉक्टर के ये ये दिसीन ही मैं यूज करता हूँ पारक को अभी भी बिलियू नहीं हो रहा यहाँ पर पारक एक मास्क देखता है कहता है ये डॉक्टर मास्क पहनने के बाद इसे 100% कंफरम हो जाता है कि यही सिरियल के लर हिben अब अपनी गन से डॉक्टर को मारने वाला पर देवक उसे रौक लेता है देवक को जड़कता है और गोली जलाता है पर एक खिलोनों की गन होती है डॉक्टर कहता है कि यह क्या है देवक पार्क के पॉकेट szczek करता है पार्क के लॉकेट में लिखा होता है यह अलजाइमर का पेशन्ट है परक पुराना डिरिक्टिव है पर इसे भूलने की विमारी है तो इस पर कोई भी बिलियो नहीं कर सकता देवक अब हॉस्पिटल को कॉल करता है और पार के सन को भी कॉल लगाता है पाक को हॉस्पिटल में लेकर जाते है अब देवक से डॉक्टर बात करता है वो कहता है किलबी इस किसी को भी इसके बारे में पता ना मत देवक भी कहता है कि किसी को भी पता नहीं चलेगा और वहाँ से चला जाता है चावने पाक को कहा था कि और एक बुड़ा आदमी है जिसको जर्च में धुड़नी पा रहा देवक उसका पता निकालता है और उससे ढूणने के लिए जाता है उसके घर पर उसके डेट बोड़ी उसे मिलती है इस जगा पर देवक देता है कि ओल्ल मैन का डॉक भी मर चुका है इस डॉक के मुँँ में एक कपड़ा होता है देवक अपनी ही बिल्ली में एक आदमी के लॉक बदल रहा था तभी उसने उसकी पैंड देखी थी यह फटी होई थी और उसी पैंड का कपड़ा इस डॉक के मुँँ में है यानि कि वही आदमी सिरियल किलर है यह जब देवक देख रहा होता है तभी और एक पुलिस ओफिसर इन्वेस्टेशन करते करते यहां आ जाता है देवक यहां से भाग जाता है पर पुलिस ओफिसर को पता है कि यह देवक ही था देवक अपनी बिल्ली में किलर के घर बर पहुँच जाता है यहाँ जाहकर सब और लोगों की तस्विर इसे मिलती है पुलिस भी पीछा करते करते यहाँ आ चुका है देवक नहीं मर्डर किये है ऐसा उसे लगता है और देवक को हैंडकफ करता है देवक उस पर चीरता है पहले देखतो लो कि यहाँ आसपास क्या है देवक पर बिलिव करता है यहाँ जो आदमे रहता है यह रेलवे के हाँ काम करता है देवक इस पुलिस को समझाता है कि अगर दूसरे पुलिस को तुने बता दिया तो सुख खत्रे में आ सकती है हमें उसके killer को ढूणना है दूसरे पुलिस को ना बताते हुए ही अब वो इस railway की हा आ जाते है देवक को गाड़ी में बैटने के लिए केक कर यह पुलिस आगे चला जाता है देवक गाड़ी में नहीं बैटता और खुद ढूणने लग जाता है यह पुलिस आदमी मिल जाता है देवक पन्ना लेकर उससे कहता है कि इनोसन मत बनो मुझे पता है कि तुमने इस सब लोगो को मारा है एक killer देवक को मारने लग जाता है पुलिस वहाता है पर पुलिस और इसकी भी fight होती है एक killer आगे निकल जाता है पुलिस बेहोस होता है पर देवक killer के पीछे भागता है killer रस्ते से जाही रहा होता है तभी एक गाड़ी उसे उडाग कर निकल जाती है देवक इस killer के पास पोचता है यह मर रहा होता है तो मरते मरते देवक को बता कर जाता है कि और एक killer है जिसने ये सब किया है नेक्स दिन देवक पुलिस को बताने कोशिश करता है कि और एक serial killer है पर अब serial killer मर चुका है और पुलिस को बहुत ही complicated लगता है तो इस idea को drop कर देते हैं हम पता है कि में पर serial killer ने हमला किया था देवक जब उसके पास जाता है तो उसे कहता है कि मुझे प्लीज उस हमले के बारे में पताओ वो उसे killer को पकड़ने में help कर सकती है मिन भी uncomfortable होती है पर बात करने के लिए राज ही हो जाती है यह जब उसने मुझे पकड़ा था तो मैं उसे देख नहीं पाई पर उसका strong smell मुझे आ रहा था उसके हाथ भी मुझे अजीब लगे जैसे उसकी छे उंगलिया हो अब देवक यहां से चला जाता है यह पार्क से मिलने के लिए hospital में आता है पार्क को ज़्यादा कुछ याद नहीं है तो देवक प्रिटेंड करता है कि उसका friend चाओ है जाते-जाते हो देखता है कि पार्क के रूम में fool है और यही fool उसने doctor के पास देखे यहाँ doctor पर उसे शक जाने लग जाता है पार्क अभी भी कहरा होता है कि doctor ही था जिसने इस सब murder किये थे अब देवक डॉक्टर के पास फोच जाता है तो डॉक्टर को कहता है कि मुझे चेक अप करवाना है डॉक्टर उसकी पर्स जब चेक कर रहा होता है तो देवक देखता है कि इसकी छे उंगलिया तो नहीं है पर इसकी उंगलियों पर एक मार्क है यानि कि डॉक्टर ने उसकी उंगली काट ली होगी डॉक्टर को एक अंफरेंट कहता है डॉक्टर कहता है कि मुझे लगता है कि आप तुम जादा जीने नहीं वाले यानि कि डॉक्टर ही रियल सिरियल किलर था डॉक्टर देवक को बहुत मारता है उसके शेड में जहाँ वो ट्रग्स उगाता है उसमें और एक रूम होती है यहाँ पर सू भी है तो डॉक्टर सू के पास ही देवक को रखता है सू कुछ भी बोल नहीं पा रहे है डॉक्टर कहता है कि मैं इसे आप पैरलाइस करने वाला हूँ वो उसे मेडिसिन देकर वो कभी चल फिर ना पाए इस तरीके से करने वाला होता है देवक पुछता है कि यह सब तुम क्यूं कर रहे हो डॉक्टर कहता है कि मेरे वाईफ से अब मैं बोर हो चुका हूँ मैंने जब सू को देखा तो सू भी मेरी वाईफ की तरह ही दिखती है अब मैं इसके साथ रहूंगा मैं इसे लेने के लिए इसके घर पर गया था पर इसकी फ्रेंड वहा के तो मैं इसके फ्रेंड को भी मार दिया हमने रेलवे में काम करने वाला सिरियल किलर देखा है ये सिरियल किलर ओर लोगो को मार रहा था डॉक्टर ने जिस तरीके से 30 साल पहले लोगों को मारा था यही पैटर्न वो फॉलो कर रहा था यह सिरियल गिलर चाओ को मारने के लिए गया था तब ही डॉक्टर को इसने स्पोट किया था जब देवग और पुलिस इस सिरियल गिलर को पकड़ने के लिए गये तो यह डॉक्टर ही था जिसने उसकी गाड़ी से सिरियल गिलर को उड़ाया था डॉक्टर अपनी वाइफ को भी यहा ले कराता है वो अपनी वाइफ को मारने वाला होता है तब ही पार्क वहाँ पहुच जाता है अब पार्क के पास रियल गन होती है डॉक्टर बिलीव नहीं करता कि पार्क के पास real gun है इस gun से पार्क डॉक्टर का कान उड़ा देता है इस रूम में डॉक्टर के पास acid है यह acid इन दोनों पर भेखता है पार्क डॉक्टर पर जफ़क पड़ता है वो देव को कहता है कि सूख को लेकर तुम यहाँ से चली जाओ पार्क और डॉक्टर दोनों fight करते डॉक्टर कहता है कि उस दिन यानि कि 30 साल पेले तो तुम कुछ भी कर नहीं पाये थे पार्क के बॉस को डॉक्टर ने मार दिया था पर उस ताइम अगर पार्क चाहता तो सिरियल किलोर को मार सकता था पर वो डर गया था यही चीज़ों से खाती थी और इसी वज़े से अपको जो भूलना चाहता था यही रीजन था उसे अलजाइमर होने के लिए अब यह दोनों यह दुसरे को बहुत मारते है डॉक्टर पार्क पर गोली चला देता है पार्क वही गिर जाता है और डॉक्टर अब देवक के पीछे लग जाता है देवक एक कंस्ट्रक्शन साइट पर जाकर सू को छुपा देता है यहाँ बहुत फाइट करते है और डॉक्टर अब द्योग को मारने वाला होता है पर पार्ग वहाँ पोच जाता है यह इंजोर्ड है फिर भी डॉक्टर को बहुत मारता है डॉक्टर अब बहोश हो जाता है पार्ग उसे जान से मारने वाला होता है पर द्योग उसे रोक लेता है वो कहता है कि हमें इसे पुलिस में देना चाहिए हम अगर इसे मारेंगे तो हमें और उसमें कोई भी फरक नहीं रहेगा अग थोड़े दिन में हम देखते हैं कि डॉक्टर जेल में है पाक 30 साल पहले कुछ करने पाया था पर वो अब खुश है उसने सही से बदलाब ले लिया है डेव भी बहुत इंजोरोड हो चुका था तो हस्पिटल में है उसे देखने के लिए मिन और सू दोनों आई हुई है यह हमेशा से अकेला ही था पर अब इसे हेल्प करने के लिए सू और मिन ये दोनों है यही मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी इस तरह की मूवीज लेकर आता रहता हूँ तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर दीजिए और बेल नोटिविशन आइकों दबना भी मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे और एक नई मूवी की साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आपने आपका ख्याल रखिये